हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स मिसिस कोली की तरह से प्यार भरनमशकार सत्ष्रियाकाल अधाब दोस्तों एक बर मैं फिर हाजीर हूं एक नई रेस्पी के साथ आज हम बनाने वले हैं चोको जिप्स जिस तरह से मार्केट में मिलते हैं चोको जिप्स बि बनाएंगे और कई चीजों में इस्तमाल होते हैं तो इन्हें बनाना भी बहुत असान है जटपट से बन करते हैं तो चलिए देखते हैं इसे हम अपने घर पर असानी से किस तरह से बनाएंगे तो फ्रेंड्स चोको जिप्स बनाने के लिए हमें चाहिए चॉकलेट तो यह तोड़के रख लिए हैं इस तरह से बॉल में स्टील का बॉल का इस्तमाल कर रहे हैं तो इसे करना है हमें मैल्ट तो मैल्ट करने के लिए हमें डबल बॉयलर का इस्तमाल करेंगे तो आप इसकी जगह का बॉल भी ले सकते हैं पर मैं स्टील का इस्तमाल कर रही हूं तो चल तो friends हुमें सीधा इसके ओपर इस तरह से रखना है पानी के साथ बॉल को टच नहीं करना है और इस तरह से आराम इसके ऊपर रखके चॉकलेट को हमें melt करना है और जट पर से ये चॉकलेट melted हो जाती है पूहसे को जिसमें ज्यादा नहीं तो जब तक यह अच्छी तरह से मैल्ट नहीं होती हम इसे के ऊपर रखेंगे तो यह देखिए चॉकलेट बिल्कुल अच्छी तरह से मैल्ट हो चुकी और कितनी शाइन आ रही है चॉकलेट में तो बस इससे ज्यादा हमें और मैल्ट करने की जरूरत नहीं है मतलब की पकाने नहीं तो बटर पेपर आते हैं तो बटर पेपर कभी हम इस्तमाल करेंगे चोको चिप्स के लिए बहुत ही असानी से बाद में इसके उपर से निकल भी जाते हैं यहां फॉयल पेपर आता है इसका भी इस्तमाल कर सकते हैं तो मैं तो तीनों चीजों का इस्तमाल कर रही हू उसे इसमें फिल करेंगे और इसका बना लेंगे कौन और अराम से बनाएंगे चोको चिप्स तो मैं दूद की जो पैकेट्स होते हैं थैली होती है उसे इसे अच्छी तरह से साफ करके रख लेती हूं कि कभी भी हमें जरूरत पढ़ती है कोई ना कोई चीज बनाने के लिए तो हम इस्तमाल कर सकते हैं तो चॉकलेट भी हमारी ठंडी हो गई है तो देर ना करते हुए भरते हैं इसे दूद के पैकेट में जो हमने थैली का इस्तमाल कर रहे हैं यह गिलास में मैंने इसे अच्छी तरह से इस तरह से लगा लिया है ताकि हम जो चॉकलेट है इसमें अ सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए यह देखिए मैंने कोण बना लिया हैं दो बहुत यसानी से बन गए हैं तो अब हम आगे से इसका बिल्कुल इस चोटा सा कट लगाएंगे इसके उपर ताकि जो हम मतलब जिसमें से ड्रॉप बाहर निकले और इसली चोको जिस्फ़ बन सकें ये देखिए इस तरह से तो छोटे छोटे ही आम इस तरह से ड्रॉप्स लगाते जाएंगे इस तरह से बिंदी होती है ना बिल्कुल वैसे ही हमें इसके उपर इस तरह से लगाएंगे और सारी sheets मैं इस तरह से भर लूँगी और इसे freezer में कम से कम 5-7 मिनट हम रखेंगे अच्छी तरह से बिलकुल यह सेट हो जाएंगी चॉकलेट बिलकुल जम जाएगी और हमारे चोकोचिप बिलकुल त्यार हो जाएंगे तो इसी तरह से मैं सारी यह प्लेट भर दूँगी तो फ्रेंड आफ फटा फट लाइक का बटन प्रेस कीजिए और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए यह देखिए मैंने प्लेट भर भी दी और इसी त लगाये हैं कितने बड़ी है चोकोचिप्स बनए आप इससे डेगजर्ट बढ़ें और कुकि मैं जट्पट से घर पर बनाएए और लग ऐसेखिए शालकाई कह सकते हैं और खाये वैसे भी खाये जाते हैं तो डेकिए सबी तरह सब करेंगें हैं क्योंकि मैंने तीनों चीज़ों पर इसे अच्छी तरह से बना कर निकाल लिया है और जटपट से बन गए तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है न तो जिरुकुल उसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब का बटन तो बिल्कुल प्रेस करना मत भूलिएगा उसे भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए और शेर भी जरूर कीजिए तो इसी तरह से अच्छी रेस्पी में आपके लिए लेकर आती रहूंगी यह देखिए कितने बढ़िया हमारे चोकोचिप्स बने हैं ब जियुण करेखिए